नमस्कार, राम राम किसान भाइयों। आज हम बात करेंगे एक ऐसी फसल की जिसमें आप मोटा मुनाफा कमा सकते हैं और ये खेती बहुत कम समय की और कम लागत में किसान को बड़ा फायदा दे सकती है। लेकिन पते की बात से पहले सबसे जरूरी बात है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर फेसबुक पर देख पा रहे हैं तो हमें आप फॉलो करें। आज हम बात करेंगे शिमला मिर्च की प्रोडक्शन पर। हरी के अलावा लाल, पीली, बैंगनी रंग की शिमला मिर्च की खेती अब काफी मुनाफे का सौदा बढ़ रही है। देश में लाल की बात करें, पीली या फिर हरी समेत कई रंगों की शिमला मिर्च पाई जाती है। अब सबसे बड़ा सवाल होता है शिमला मिर्च के रंग कितने, क्योंकि अमूमन हमने हरी शिमला मिर्च को देखा है। पाँच तरह की शिमला मिर्च पाई जाती है जिसकी अलग-अलग रंग वेरिएशन उसके अंदर है। किसान शिमला मिर्च का उत्पादन से लाखों रुपए की कमाई कर सकते हैं। इसके लिए जरूरी है सही तरीके से उसकी बुआई और उसकी जो ज़रूरत है वो बीज के सिलेक्शन की ज़रूरत पड़ती है। सही समय अगर आपको पता है तो आप बहुत अच्छे तरीके से उसकी खेती में अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। रबी हो या फिर खरीफ की फसल, हर फसल में किसान मुनाफा चाहता है, ढूंढता है। बारिश, बाढ़ जैसी नेचुरली जो आपदाएँ वो किसान के सामने आती है वो उसके गणित को बिगाड़ देती है। लेकिन हर आ, साल फसलों में किसानों को करोड़ों का नुकसान होता है। चाहे आप नरमे की खेती की बात करें, सरसों की खेती, गवार की खेती, भाव कोई तय नहीं है। लेकिन किसान अपनी ट्रेडिशनल खेती से हटकर कमाई कर सकते हैं। उसके लिए जरूरी है, आज खेती की बात करें तो शिमला मिर्च बेहद कम लागत में एक ऐसी फसल है जो अच्छा खासा मोटा मुनाफा दे सकती है। शिमला मिर्च को कहीं पीले, कहीं लाल, कहीं किसी किसी रंग में आपने देखा होगा। अब आप सोच रहे हैं कि कितने रंग हैं। दरअसल शिमला मिर्च के पाँच रंग हैं। इनमें लाल, पीली, बैंगनी, नारंगी और हरा रंग इसमें शामिल है। भारत में जो अगर हम भारत में बात करें तो भारत में शिमला मिर्च की खेती कई राज्यों में की जाती है, जिसमें खासतौर पर हरियाणा की बात करें, पंजाब की बात करें, हम मध्य प्रदेश, झारखंड की बात करें, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, शिमला मिर्च की खेती यहाँ पर होती है। और हमारे खेती में इसमें अगर विशेषज्ञों की माने तो राज्य, इन राज्यों के अंदर शिमला मिर्च में उत्पादन में अनुकूल एनवायरनमेंट भी है। अब बात आती है इसकी शिमला मिर्च की बुआई कब होती है। फसल के लिए बेहतर उत्पादन के लिए आपको इसके लिए महत्वपूर्ण है कि आप विशेषज्ञों की माने तो शिमला मिर्च की खेती एक साल में तीन बार होती है। सबसे जरूरी है जून से जुलाई है, अगस्त से सितंबर है और नवंबर से दिसंबर, यानी जो अब वक्त चल रहा है, इन महीनों में इसकी आप बुआई कर सकते हैं और अच्छा मुनाफा भी आप कमा सकते हैं। शिमला मिर्च की बुआई से लेकर उत्पादन होने में अधिक समय नहीं लगता है और ये फसल लगभग 60 से 75 दिनों में तैयार हो जाती है और पॉली हाउस में खेती का सही समय अगस्त से सितंबर तक का हो सकता है। शिमला मिर्च की उपज 9 महीनों में ली जा सकती है। आ, ये निश्चित होता है कि शिमला मिर्च एक कीमत पर ही मिलेगी, ये कोई ऐसा वायदा नहीं है। अलग अलग किस्म के हिसाब से इसके बीजों की दर भी तय नहीं होती। नॉर्मल 10 ग्राम बीज है वो 2200 से लेकर 3500 रुपए का मिलता है। और शिमला मिर्च में रोग का शिकार भी होती है। मिर्च में लगने वाले रोगों में thrips, mites, aphids, paper mottle virus और पेपर माइडस मोटेल वायरस है और चिल्ली लीफ कर्ल वायरस इसमें शामिल है। और शिमला मिर्च की खेती की खर्च की बात करें तो एक एकड़ में चार लाख रुपए तक का खर्चा आता है। उत्पादन देखिए तो एक एकड़ में पंद्रह हजार किलोग्राम शिमला मिर्च हो जाती है और बाजार में शिमला मिर्च का दाम पचास से पचपन रुपए तक बिक जाता है, यानी कि पचास रुपए किलो के हिसाब से देखें। अगर हम हिसाब से देखें तो पंद्रह हजार किलोग्राम शिमला मिर्च है वो करीब करीब साढ़े सात आठ लाख के आसपास है वो जो बिक जाती है। तो नेट साढ़े तीन लाख रुपए का मुनाफा किसान कमा सकता है, लेकिन ये परमानेंट नहीं है, कम ज़्यादा भी हो सकता है। तो निश्चित तौर पर किसानों के साथ आज हमने शिमला मिर्च की खेती को शेयर किया है, हमने इसके वक्त को बताया है, बीज की कीमत और इसकी खुद की कीमत को बताया है। और ऐसी उम्मीद करते हैं कि हरियाणा सहित पंजाब हमारे दूर दूर तक जो दर्शक किसान हैं वो इसकी खेती करते होंगे, वो कमेंट में आकर जरूर अपनी इस बात को रखेंगे कि कितना अच्छा फायदा ले सकते हैं। लेकिन शिमला मिर्च हमेशा काफ़ी इसके भाव तेजी आपको देखने को मिलती होगी, क्योंकि अक्सर आप भी बाज़ारों से, सब्जी मंडी से खरीदते हैं तो नॉर्मल ये 40-50 से कम कभी इसका रेट नहीं रहता है और बहुत उपयोगी और बहुत महत्वपूर्ण सब्जियों में से एक है।